हलो बच्चो आसा है आप परिवार सहीत सब पुशल होंगे आज जो है एक प्रियाश के अंतरगत गणित्मे में ब्रत से संबंधित को शामाने प्रश्न आप से सेर कर रहा हूँ पहला प्रश्न है ब्रत किसे कहते हैं तो इसका अंसर है किसी एक निश्चित बिंदू से समान दूरी पर इस्थित बिंदों का बिंदूपत ब्रत कहलाता है जैसे ये है ये एक बिंदू है और इस से ये चारो तरफ जो छुट बिंदों से बना ये ब्रत मार्ग है ये रास्त इस पूरे को ब्रत कहते हैं प्रस नंबर दो है परीधी किसे कहते हैं इसका आंसर है ब्रत की कुल लंबाई को ब्रत की परीधी कहते हैं जैसे यह है यह ब्रत था तो यह वाली जो है यह नाइन यह परीधी कहलाती है अगर मैं इसे यहां से काट कर इसको सीधा फैला दूं तो जितनी इसकी कुल लंबाई है या जैसे भी हम इस पर धागा रख्यन आप सकते हैं कितनी है ठीक है तो ये क्या होई इसके परीधी प्रष नम्बर तीन है जीवा क्या होती है और ये परीधी ज्याद करने का सूतर है तू पाई आर यानि दो गुणा पाई गुणा तरज्जा ये आर तरज्जा है प्रष नम्बर तीन है जीवा क्या होती है इसका अंसर है ब्रत के किनी दो बिंदों को मिलाने वाला रेखा खंड जीवा कहलाता है जैसे ये ये ब्रत पे दो बिंदो थे C और D तो हमने इन दोनों को मिला दिया तो ये लाइन क्या होई ये जीवा होई प्रह नमबर चार है ब्यास किसे कहते हैं तो इसका अंसर है केंद्र से होकर जाने वाली जीवा को ब्यास कहते हैं यानि एक जीवा ही है ठीक है रद के दो बिंदो को मिला रहे हैं बस सर्थ यह है कि यह केंद्र था इसका ओप और यह केंद्र से होके जा रही है ठीक है प्रह नंबर पांच है और यह ब्यास जो है क्या है कि तरज्जा का दुगना होता है ठीक है ब्यास को डी से प्रदर्शिक करते हैं प्रह नंबर पांच है चाप क्या होती है तो ब्रत के दो बिंदों के बीच के भाग को चाप कहते हैं जैसे इस ब्रत पे ये दो बिंदों हमने लिए थे जी और एच तो ये लाल रंग से दिख रहा है ये क्या है इसकी चाप तो चाप ये छोटी होगी तो ये पूरी वाली बड़ी होगी ठीक है अगला प्रश्ण है छटा तरज्जा किसे कहते हैं इसकांसर है केंद्र से ब्रत के किसी विंदों तक की दूरी को तरज्जा यानि तरज्जा कहलाती है तरज्जा कहते हैं तो जैसे ये केंद्र था तो यहां से ये परिदे तक की दूरी क्या होई ये भी तरज्जा यहां से यहां तक ये भी यह यह त्रज है तरह्त जीवा और चाप के बीच के छेत्र को बरत खंडbij कहते हैं देखें यह हमारी जीवा और ये ब्रत था तो इसके बीच का ये जो पूरा छेतर है ये इसको ब्रत खंड कहते हैं ये वाला प्रस नमबर आठ है त्रिज्या खंड किसे कहते हैं तो इसका आंसर है ब्रत की चाप और दो त्रजाएं जो चाप के सिरों को केंदर पर मिला प्रस नमबर आठ का आंसर है ब्रत की चाप और दो त्रजाएं जो चाप के सिरों को केंदर पर मिलाती हैं के बीच के छेतर को त्रिज्या खंड कहते हैं जैसे ये है ये चाप हुई यहां से यहां तक और ये दो त्रजाएं हैं तो ये जो पूरा छेतर है ये ये त्रिज्या खंड हुआ, अगला प्रश्ण है, प्रण नमर नो, पाई क्या है, तो परीधी और व्यास के अनुपात को पाई कहते हैं, यह एक नियतांग है, यानि ब्रत कितना ही छोटा हो, बड़ा हो, परीधी और व्यास का जो अनुपात है, वो हमेशा एक ही संख्याती है, 22 बटे साथ तो उसको पाई कहते हैं, तो देखे, यह है परीधी यह, अगर हम इसको उपर रखें और इस व्यास को बटे में करें, तो यह जो अनुपात हुआ इस परीधी का और इस व्यास का, वो ही पाई है, प्रश्ण नमर दस है, ब्रत के केंद्र से होकर जाने वाली कितनी खीची जा सकती हैं, इसका अंतर है, ब्रत के केंद्र से होकर जाने वाली असंख्य रेखाएं खीची जा सकती हैं, यह केंद्र है, वो इससे कितनी भी रेखाएं आप, असंख्य इतनी रेखाएं हैं कि हम गिन नहीं सकते, आपला है, यह इंगलिस के चार सब्द हैं, इसके दाने चिन्नि के दाने से काफी मोटे होते हैं प्रस्ट आगला है तीसरा सब्द है चैपिटल आई टी एक चैपिटल मने रायधानी जैसे हमारे राज्य उत्रागंड के रायधानी है देरा दो चौथा सब्ध है Capture C-A-P-T-U-R-E Capture माने पकड़ और इनाम नहीं बाद इन सब को अपने कॉपी को उतारेंगे और याद कर लेंगे और वीडियो पशंद आता है तो लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे